Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, एमसीसी की काउंसलिंग के लिए जो सिक्योरिटी अमाउंट डिपॉजिट हुआ था उसका रिफंड का प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है। एमसीसी ने अपनी साइट पर इस प्रकार का नोटिस और एलिजिबल कैंडिडेट की लिस्ट डाली है। तो जैसे ही इसका नोटिस और एलिजिबल कैंडिडेट की लिस्ट हम डाउनलोड करते हैं तो नोटिस में लिखा है कि अभी 40,353 कैंडिडेट का जो रिफंड है वो डाल दिया गया है। बाकी 82,437 कैंडिडेट का जो रिफंड है वो इस महीने के लास्ट तक डाल दिया जाएगा। इसमें कुछ नोट्स लिखे हैं। इसमें ये लिखा है कि रिफंड आपका जिस अकाउंट से आपने पे किया था उसी अकाउंट में आपका पैसा वापस आएगा। इसके बाद में जो अभी जिन कैंडिडेट का इस लिस्ट में नाम है वो एक से पंद्रह दिन के अंदर अंदर उनके Bank account में ये रिफंड वापस आ जाएगा। अगर इसमें कोई प्रॉब्लम होती है, एक से पंद्रह दिन के अंदर ये रिफंड नहीं आता है और आपका इस लिस्ट में नाम है तो आप कंसर्न्ड बैंक से इसके बारे में क्वेरी कर सकते हैं। अगर इसके रिलेटेड, रिफंड के रिलेटेड कोई आपका इश्यू है तो finance M C C two thousand nineteen at life care S double L dot com पर आप मेल भी कर सकते हैं। इसमें जिन कैंडिडेट का इस लिस्ट में नाम है और जिन कैंडिडेट का इस लिस्ट में नाम नहीं है वो वेट कर लें। अभी दूसरी जो लिस्ट आएगी eighty thou eighty two thousand four hundred thirty seven candidate की, तो उसमें आपका नाम अवश्य ही होगा अगर आप इस लिस्ट के लिए एलिजिबल हैं तो। तो अभी आपको वेट करना होगा। आप इस लिस्ट में अपना नाम चेक कर लें, रोल नंबर चेक कर लें। रोल नंबर आपका है तो आपका अमाउंट एक से पंद्रह दिन के अंदर अंदर आ जाएगा। अगर फिर भी नहीं आता है तो आप बैंक से कांटेक्ट करें। इसके बाद अगर इस लिस्ट में आपका नाम नहीं है तो आपको वेट करना पड़ेगा। इस महीने के लास्ट तक एक दूसरी लिस्ट आएगी एटी टू थाउजेंड कैंडिडेट की, उसमें आपका नाम अवश्य ही होगा। इस लिस्ट में आपके रोल नंबर दिए गए हैं, ट्रांजैक्शन आईडी दी गई है, बैंक का नाम दिया गया है, कितना अमाउंट आपका रिफंड हुआ है और उसका रेफरेंस भी दिया गया है। इसके बाद में रिफंड कब हुआ है, इसमें सभी की 6 मार्च डेट दी गई है। 6 मार्च को रिफंड हुआ है, यानी 6 मार्च से लेके आप 15 दिन का टाइम लेंगे तो 21 मार्च तक अगर आपके अकाउंट में ये पैसा नहीं आता है, रिफंड नहीं आता है और इस लिस्ट में आपका नाम है तो आप कंसर्न्ड बैंक से आप कांटेक्ट कर लें। मैं आपको लास्ट में फिर वीडियो के अंत में यही बताना चाहूँगा कि अगर इस लिस्ट में आपका नाम नहीं है तो वेट करना होगा आपको।
दूसरी लिस्ट के लिए, दूसरी लिस्ट अभी इस महीने के लास्ट तक जारी की जाएगी, तो आप वेट कर ले, दूसरी लिस्ट में आपका नाम अवश्य ही होगा अगर आप रिफंड के लिए एलिजिबल होंगे तो। तो जैसे ही इसके बारे में और कोई सूचना मिलेगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।